Hey guys, welcome. इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम किसी ब्लॉग पोस्ट में या पेजेस में कहीं पे भी अगर WordPress में हमें table of contents दिखाना है तो वो हम कैसे दिखा सकते हैं। table of contents मतलब समझते हो, जैसे ये पोस्ट है, अगर पोस्ट स्टार्टिंग में अगर एक कंटेंट्स दिखा दे तो आदमी जो है उसको क्लिक करके उसको जैसे फीचर्स देखना है या स्पेसिफिकेशन देखना है तो वो डायरेक्ट स्क्रॉल वहाँ पे कर जाएगा। आप देखे होंगे बहुत सारे ब्लॉगिंग website में ऐसा होता है और ये काफ़ी इजी टू do है, Free Plugin है, उसके थ्रू हम करेंगे। और मैं भी आपको ये भी सिखाऊंगा कि मान लो जो यहाँ जो साइड बार है, मेरा मेन साइड बार, उसमें विजेट करके अगर मैं इसको इंस्टॉल करना चाहूँ कि table of contents वहाँ पे भी दिखे, तो इस वीडियो में मैं आपको वो भी सिखाऊंगा। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और, और बेल नोटिफिकेशन दबा दो ताकि जितने भी वीडियोज़ मैं बनाऊँ आपको नोटिफिकेशन मिलता जाए। मिलता जाए। ऑलराइट, शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें जाना है प्लगइन्स में, क्लिक ऐड न्यू, और हमें एक प्लगइन इंस्टॉल करना है, easy table of contents. Easy table of contents अगर आप लिखोगे तो ये जो फर्स्ट प्लगइन आ रहा है बाई मैगजीन थ्री, 300,000 प्लस एक्टिव इंस्टॉलेशन है, इसे आपको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लेना है। मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। इंस्टॉल प्लगइन्स में अगर जाएंगे, इजी table of contents है, इसके सेटिंग्स में जाएंगे। अब इसका प्रो वर्जन भी है, बट हम फ्री पे काम करेंगे और मोस्टली हमारा काम हो जाएगा। तो अब मैं कहाँ पे दिखाना चाहूँगा, पोस्ट पे, पेजेस पे। पेजेस पे मैं हटा देता हूँ, मैं आप जिस पे चाहो आप दिखा सकते हो। मैं अभी आपको सिर्फ पोस्ट पे करके दिखाऊंगा। ऑटो इंसर्ट कर दे पोस्ट पे, आप करना चाहो तो कर सकते हो। और before first heading, after first heading, after first paragraph, ये इसका पोजीशन आप चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। Show when two or more headings, अगर बहुत छोटा है तो आप उसको कैंसिल कर सकते हो। इस हिसाब से आप table of contents और सेटिंग्स हम देखेंगे, लेकिन पहले हम देखते हैं जस्ट ये हुआ कि नहीं हुआ। तो फ्रंट एंड पे जाए website के, और ये जैसे मेरा एक ब्लॉग पोस्ट है, इसे रिफ्रेश करके देखें तो देखो table of contents यहाँ पे दिख रहा है। और ये क्योंकि ये बहुत ही डेमो आर्टिकल है, छोटा सा आर्टिकल है, इसलिए इसका जो भी है देखो ये बहुत खूबसूरत वे में दिखा रहा है। वैसे ये यूजुअली थीम के फीचर्स ले रहा है, लेकिन ये बहुत ही स्टैंडर्ड गुड लुकिंग। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा वो नीचे स्क्रॉल हो जाएगा। अब बहुत सारे अगर आपके हेडिंग है, एच वन है, एच टू है, तो फिर आप कैसे मैनेज करोगे। मैं वापस से सेटिंग में आता हूँ।
और ये देखो, ये जो सेटिंग है, मतलब किस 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 मतलब H1 का कंटेंट बनाना है, H2 का, H3 का, H4 का, H5 का, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे सब सेलेक्ट है, बट आप चाहो तो हेडिंग वन को हटा सकते हो। इसलिए आपको जब ब्लॉग पोस्ट लिखो ना तो कुछ स्टैंडर्ड वे में लिखो कि कौन सा को H2 करना है, कौन सा को H3 करना है, तो आपको टेबल ऑफ कंटेंट बनाने में भी आसानी होगा। एक्सक्लूड हेडिंग करना है तो कोई भी हेडिंग को अगर एक्सक्लूड करना है तो उसे जस्ट आप यहाँ से कॉपी करोगे और यहाँ पे पेस्ट कर दोगे तो वो हेडिंग एक्सक्लूड हो जाएगा कंटेंट में बनने में, ठीक है। कलर वलर आप जो भी चेंज करना चाहो कर सकते हो, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और तो ये मेरा जस्ट एक सिंपल सा एक तरीका हुआ कि हम एक इजी table of contents कैसे दिखा सकते हैं। और ये ऑटो इंसर्ट फीचर जैसे आपने ऊपर देखा ऑटो इंसर्ट है तो सब पे हो जाएगा। अगर आपको किसी को एक को रिमूव करना है तो लिमिट पाथ करके एक ऑप्शन होगा, चेक करते हैं, लिमिट पाथ। तो ये अगर आपको जैसे मान लो कि सब ब्लॉक पे रहेगा, इस ब्लॉक पे मुझे टेबल ऑफ कंटेंट नहीं दिखाना है, तो ये जो इसका लास्ट वाला जो जो हेडिंग है उसे आपको कॉपी करके यहाँ लिमिट पाथ में रिस्ट्रिक्ट कर देना है। एग्जाम्पल भी दिखा रहा है, स्लैश के साथ आप करना और ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये हुआ हमारा सिंपल तरीका कि इजी टेबल ऑफ कंटेंट्स हम कैसे डाल देते हैं। दूसरे एक ब्लॉग पोस्ट पे अगर मैं दिखाऊं कैसा दिख रहा है, ऑटो इंसर्ट किया हुआ है तो सब पे दिखाना चाहिए। इसमें भी देखो बहुत डेमो है, इसलिए जो हेडिंग उसको मिल रहा है उससे वो बना दे रहा है, ठीक है, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर बड़ा आर्टिकल होगा तो ज़्यादा ये इफेक्टिव लगेगा, बट मैंने जस्ट डेमो इंपोर्ट करके आपको जस्ट ये प्लगइन के बारे में बताना था कि Free Plugin इतना इफेक्टिव है, इसलिए मैंने ऐसा किया। अब दूसरा जो चीज़ है कि अगर मुझे यहाँ पे विजेट में दिखाना है उसको, तो कैसे हम दिखाएं, तो हम क्या करेंगे, अपीयरेंस में जाएंगे जहाँ पे विजेट्स हम हैंडल करते हैं, अपीयरेंस में विजेट्स जाएंगे और कहाँ पे है ये मेरा मेन साइड बार है जो ये दिख रहा है, ये मेन साइड बार है। देखो सर्च ऑप्शन है, यहाँ देखो सर्च ऑप्शन है, तो यहाँ पे एक हम विजेट ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखो ब्राउज ऑल करके देखते हैं, कंटेंट का कुछ आया, table of contents का अपना एक विजेट ऐड हो गया, तो उसे जस्ट सेलेक्ट कर देंगे। अब क्या हेडिंग देना है, आ, कुछ भी हेडिंग दे देते हैं, कंटेंट्स या table of contents जो भी है, ये विजेट का हेडिंग हो जाएगा। एक्टिव सिलेक्शन हाईलाइट करना है अगर आपको कलर तो आप कर सकते हो उसे, इसके बाद हम अपडेट कर देते हैं। अब चेक करते हैं तो देखो अब यहाँ पे भी ये table of contents दिखा रहा है, तो यहाँ से आप हटाना चाहो तो वो वाला जो ऑप्शन था सेटिंग्स में जाके, सेटिंग्स में भी आप table of contents जा सकते हो।
लीव। ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे पोस्ट पोस्ट अगर हटा दोगे तो ये यहाँ से हट जाएगा, लेकिन विजेट में रहेगा। विजेट में आपको दिख रहा है सेम तरीके से table of contents बन गया है, हेडिंग मैंने जो दिया था वो हेडिंग भी दिख रहा है। अब लेकिन एक प्रॉब्लम है कि मैं इसे जब नीचे कर रहा हूँ तो ये ऊपर स्क्रॉल हो जा रहा है। अगर मैं चाहूँ तो इसे फिक्स कर सकता हूँ। तो इसे फिक्स रहने से क्या होगा कि हम जितने भी नीचे जाए मेरा कंटेंट दिखता रहेगा। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, एक प्लगइन इंस्टॉल करना होगा। प्लगइन्स में ऐड न्यू जाते हैं और एक प्लगइन का नाम है, Free Plugin है, फिक्स विजेट करके वाला जो है, ठीक है, install now fix widget and sticky elements for WordPress, इसे इंस्टॉल कर। ओके, इंस्टॉल हो गया। तो इसे क्या करते हैं, एक्टिवेट दबा देते हैं। अभी हम चाहेंगे कि उसे फिक्स करें तो फिर से अपीयरेंस में विजेट्स में जाएंगे और हमारा जो विजेट है उसे ओपन करें, ये table of contents, और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा फिक्स विजेट, उसे जस्ट इनेबल कर देना है हमें और अपडेट मार देना है। अब ये वापस से जो ब्लॉग पेज है उसे अगर मैं रिफ्रेश करके दिखाऊं आपको तो अब मैं टेबल ऑफ कंटेंट जो है मेरा ये यहाँ पे फिक्स हो गया। अब सोचो आप अगर बड़ा आर्टिकल है, कुछ बहुत सारे कंटेंट है, तो ये मेरा कितना हेल्पफुल होगा। तो होपफुली आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। छोटा सा ट्यूटोरियल था लेकिन बहुत ही इफेक्टिव था, और ऐसे ही मैं ट्यूटोरियल लेके आता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching.